आज मैं लाई हूँ आपके लिए सिर्फ चालीस रुपए में बनने वाली ये रेसिपी। देखने में जितनी सुंदर है, खाने में उतनी ही ज़्यादा क्रिस्पी है। बहुत ही आसान बनने वाली ये रेसिपी, इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। दिवाली पर करंजी बनाना आप भूल जाओगे, तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए। अगर मेरी वीडियोस थोड़ी भी आपको पसंद आती हो तो please like share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए। सबसे पहले मैं एक प्लेट ले लूँगी यहाँ पर, उसमें मैं ऐड करूँगी दो कप के करीब मैदे का आटा। मैदे का आटा आप छान के ही यूज़ करें। वन फोर्थ चम्मच के करीब मैं नमक यूज़ करूँगी। और यहाँ पे हम ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल आपको धीरे धीरे करके ऐड करना है अच्छी तरीके से, जब तक मोयान नहीं लगाए गए हम आटे में तो हमारे जो रेसिपी है बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो देखिए टोटल मैंने यहाँ पे तीन से साढ़े तीन चम्मच ऑयल यूज़ किया है। आपको जब तक मुट्ठी में अच्छी तरह से आटा ना बनने लगे तब तक आपको तेल ऐड करना है और अच्छी तरीके से मसलते हुए इसे ऐड करना है। देख सकते हो आटा अच्छी तरीके से बन चुका है। तो यहाँ पे मैं नॉर्मल पानी से आटा गूंद लूँगी। तो देखिए आटे को बिल्कुल सख्त हमें नहीं गूंदना है, थोड़ा सा मुलायम हमें गूंदना है ताकि जो भी हमारी रेसिपी है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने और बनने में ज़्यादा हमें दिक्कत ना आए। तो देखिए आटा यहाँ पे मैंने गूंद लिया है। आटा गूंदने के लिए मुझे यहाँ पे एक कप पानी मैंने लिया था, तो थोड़ा पानी फिर भी बच गया है। यहाँ पे आटे में थोड़ा सा ऑयल लगा के आपको रख देना है आधे घंटे के लिए ताकि आटा हमारा सेट हो जाए। यहाँ पे मैंने लिया है ग्राइंडर जार, उसमें मैं ऐड करूँगी एक कप शुगर और इसे अच्छी तरीके से हमें बारीक पीस लेना है जिससे कि हमें शुगर पाउडर मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट भी ले सकते हो। इन्हें थोड़ा सा कोर्सली आपको ग्राइंड कर लेना है और एक साइड आपको रख लेना है। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन, उसमें मैं ऐड करूँगी एक कप डेसिकेटेड कोकोनट। आप चाहे तो यहाँ पे नारियल को भी ग्रेट करके ले सकते हो, सूखे नारियल को। ऐसे आपको थोड़ी देर के लिए भूनना है, एक दो से तीन मिनट के लिए। इसे हमें बिल्कुल भी जलाना नहीं है, थोड़ा सा हमें सौते करना है। तो देखिए यहाँ पे भून चुकी हूँ। यहाँ पे मैंने उसी पैन में दो चम्मच के करीब घी ऐड कर लूँगी। मैंने यहाँ पे देसी घी लिया है और वो वाले पैन में मैं ऐड करूँगी आधा कप के करीब सूजी। यहाँ पे सूजी हमें बहुत अच्छी तरीके से भूननी है, जितनी कि उसके अंदर से खुशबू ना आने लगे और सूजी थोड़ा सा घी ना रिलीज़ करने लगे। मैंने यहाँ पे पाँच से सात मिनट के करीब सूजी को भून लिया है। आप देख सकते हो कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है, उतना ही आपको भूनना है। उसी पैन में मैं ऐड करूँगी एक चम्मच के करीब घी और यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी उसमें ड्राई फ्रूट जो मैंने कोर्सली ग्राइंड किया था। इसे हमें भून लेना है दो मिनट के लिए, इससे ज़्यादा आपको नहीं भूनना है। इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा ड्राई फ्रूट में।
और यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कप के करीब मावा खोया। आसानी से मिल जाता है मार्केट में भी और मेरी रेसिपी भी आप देख सकते हो, ये वाली रेसिपी मैंने बना रखी है। घर पे ही मावा आप कैसे बना सकते हो। देखिए, सिर्फ आपको इसे मिक्स करना है, इसे आपको बिल्कुल पकाना नहीं है। तो इसे एक प्लेट में मैं निकाल लूँगी। यहाँ पे हमें मिक्स कर लेना है सूजी और कोकोनट को और उसमें हमें ऐड कर देना है मावे का मिक्सचर और उसे बहुत अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है ताकि हमारा मिक्सचर बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम ऐड करेंगे शुगर। अगर आपने फीका मावा लिया है तो थोड़ा सा ज़्यादा शुगर आप ऐड कीजिए। अगर आपने मीठा मावा लिया है तो थोड़ी सी कम शुगर आप ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे सात चम्मच के करीब शुगर ऐड की थी, आप टेस्ट करके भी ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए आटा भी हमारा सेट हो चुका है। थोड़ी देर के लिए उसे भी आपको गूंथ लेना है। इसे मैं अलग रख दूंगी और यहाँ पे थोड़ा सा मैं सूखा आटा भी ले लूँगी पूरी हमें बेलने के लिए। और यहाँ पे चलिए एक लोई में ले लेती हूँ। यहाँ पे थोड़ी सी मैंने बड़ी लोई ली है, वो मैं आगे आपको बताऊंगी। और इसे आपको बेल लेना है, ज़्यादा पतला भी आपको नहीं बेलना है, ना ही ज़्यादा आपको मोटा बेलना है। और यहाँ पे आपको एक रोटी जितना बेल लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बेल लिया है और एक कटोरी की सहायता से यहाँ पे दो मैं छोटी-छोटी पूरियाँ काट लूँगी। तो इस साइड के किनारे को मैं ऐसे ही निकाल लूँगी और एक चाकू की सहायता से आपको बीच में से एक पूरी को चीरा लगाना है। आपको सिर्फ यहाँ पे बीच में लगाना है, साइड तक नहीं लगाना है। तो ऐसे ही आपको कर लेना है। और जो दूसरी पूरी है ऊपर आपको रख लेनी है और ऐसे ही आपको किनारों से दबा देना है ताकि दोनों फिक्स हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे बन चुकी है, कितनी अच्छी लग रही है यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे हम मिक्सचर भर लेते हैं पूरी में। जो मैंने मिक्सचर बनाया था मावे का, उसे आपको भर लेना है। यहाँ पे मैंने दो चम्मच के करीब मिक्सचर भरा था। तो चलिए फ्रेंड ऐसे ही आपको भर लेना है। और यहाँ पे आपको बीच से दोनों साइड आपको चिपका लेनी है ऐसे ही, जैसे ही आप करंजी बनाते हो। तो ये देखिए फ्रेंड साइड से भी आपको ऐसे ही फोल्ड कर देना है और दोनों अच्छी तरीके से प्रेस कर लेना है। देखिए साइड में बहुत अच्छी तरीके से आपको लॉक करना है, नहीं तो क्या होगा ऑयल में जाते ही ये खुल जाएंगे। तो ऐसे ही आपको अच्छी तरीके से लॉक कर लेना है साइड को। आप चाहे तो ऐसे भी इसे फ्राई कर सकते हो, पर मैं थोड़ा सा इसमें डिज़ाइन ऐड करूँगी। यहाँ पे कोई भी फोक आप लेके ऐसे ही डिज़ाइन बना सकते हो, इससे बहुत ही अच्छी लगती है हमारी रेसिपी।
तो देखिए ये तो करंजी हमारी बन चुकी है। तो चलिए इसे हम बहुत अच्छा डिज़ाइन देंगे नया वाला। थोड़ा सा आपको पानी लेना है और किनारों पे आपको लगा के ऐसे ही जॉइंट कर लेना है। देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से नए डिज़ाइन की हमारी करंजी यहाँ पे बन गई है। बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, इसे ज़रूर आप ट्राई कीजिए, एक बार आपको बहुत ही अच्छी लगेगी ये रेसिपी। यहाँ पे कढ़ाई में मैंने ऑयल गरम करने रख दिया था पहले ही। ऑयल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, ना ही हमें बहुत ही यहाँ पे ठंडा ऑयल चाहिए। देखिए मैंने एक बॉल अंदर डाला है आटे का, तो यहाँ पे बहुत जल्दी बबल्स आने लगे हैं। इतना गर्म ऑयल हमें नहीं चाहिए। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, दो मिनट के लिए गैस की फ्लेम को ऑफ कर लूँगी। फिर बाद में ही यहाँ पे मैं जो मैंने बनाया है करंजी उसे फ्राई करूँगी। तो देख सकते हो आप यहाँ पे मैंने गैस को बंद कर लिया है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ठंडा हो चुका है जितना हमें चाहिए। तो यहाँ पे हम करंजी को फ्राई कर लेंगे। आप यहाँ पे कलची पे रख के भी डाल सकते हो या हाथों से भी इसे डाल सकते हो तेल में। एक बार में मैं यहाँ पे तीन फ्राई करूँगी, ज़्यादा आप एक बार में मत फ्राई कीजिए। तो ये देखिए ऐसे ही आपको डाल देना है तेल में और इसे अलट पलट करके गोल्डन सुनहरा होने तक ही आपको इसे फ्राई करना है, बिल्कुल भी ब्राउन इसे नहीं करना है। और कलची की सहायता से ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल ऐसे ही गिरा लेना है ताकि ऊपर का पार्ट भी इसका बहुत अच्छा क्रिस्पी बन जाए। तो देख सकते हो, चलिए इसे हम पलट लेते हैं। अलट पलट करके ही आपको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है धीमी गैस पर। तो देखिए इतना ही आपको फ्राई करना है, इससे ज़्यादा आपको फ्राई नहीं करना है। ये गोल्डन ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। मैंने और भी दिवाली रेसिपी अपलोड कर रखी है मेरे चैनल पर, आप देख सकते हो। देखने में तो बहुत ज़्यादा सुंदर है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी भी है। इसे आप छः महीने तक भी रख के खाओगे तब भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए। वीडियो तो आप देख लेते हो पर सब्सक्राइब करना भूल जाते हो। तो चलिए मिलते हैं हम ऐसे ही अगले वीडियो में।